Hi guys, welcome back. आप सभी का अपने चैनल पे बहुत ज़्यादा स्वागत है गाइस। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम अपने डिवाइसेस में बैटरी के ऊपर अलार्म कैसे सेट कर सकते हैं। यानी कि जब आपका डिवाइस 100% कंप्लीट चार्ज हो जाता है तब आपके डिवाइस में एक अलार्म बजेगा और आपको बोलेगा कि अपने डिवाइस को चार्जिंग से हटाओ, और आपको ध्यान में रखेगा कि आपको अपने डिवाइस को चार्जिंग से भी प्लग आउट करना है। कई बार हम डे टू डे रूटीन में इतने बिजी हो जाते हैं कि हमें पता नहीं चलता है कि हमने अपने डिवाइस को चार्जिंग के ऊपर कब सेट किया था और कब तक ये चार्ज होते ही जा रहा है, ओवर चार्जिंग होते ही जा रही है अपने डिवाइस के ऊपर। ये ऐसा ना हो अपने डिवाइसेस में, तो इसलिए मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिसके साथ आप बैटरी के ऊपर अलार्म सेट कर सकते हो, वो भी किसी भी बैटरी लेवल के ऊपर। चाहे आपको अपने डिवाइस में 90% के ऊपर बैटरी के ऊपर अलार्म सेट करना है, चाहे 100% के ऊपर अलार्म सेट करना है। तो चलिए बात करते हैं आप कैसे सेटअप कर सकते हो। सबसे पहले गाइस आपको शॉर्टकट की आपको इंस्टॉल करना है। तो वैसे तो ये एप्लीकेशन आपको हर किसी डिवाइस में पहले ही प्री इंस्टॉल देखने को मिलती है, तो अगर नहीं है तो इसको इंस्टॉल कर लें। इंस्टॉल करने के बाद आपको ऑटोमेशंस पे टैप करना है। तो मैंने पहले ही दो ऑटोमेशंस यहाँ पर क्रिएट कर रखी हैं, 100% और 90%, क्योंकि मैं दोनों को यूज़ करता हूँ अपने डिवाइस के ऊपर। कई बार मैं इसे 90% चार्ज करता हूँ, कई बार मैं इसे 100% चार्ज कर लेता हूँ एक दो बार। उसके बाद आपको यहाँ पर प्लस बटन पे टैप करना है इसको क्रिएट करने के लिए, और यहाँ पर आपको बैटरी लेवल को सिलेक्ट करना है। यह है बैटरी लेवल। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा इसका स्लाइडर, जहाँ पर आपको एक वैल्यू चाहिए, जैसे कि मेरे को यहाँ पर 85% के ऊपर इसे सेट करना है मान लो। उसके बाद आपको रन इमीडिएटली को सिलेक्ट करना है और ये जो नोटिफिकेशन है इसको आपने ऑफ ही रखना है ताकि आपको कोई भी नोटिफिकेशन लॉक स्क्रीन पे देखने को ना मिले। रन इमीडिएटली के ऊपर टैप करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट बटन पे टैप करना है और यहाँ पर आपको ऑटोमेटिकली स्पीक टेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। बाय चांस अगर आपको ये ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है तो यहाँ से आपको न्यू ब्लैंक ऑटोमेशन पे टैप करके वहाँ पर सर्च करना है स्पीक टेक्स्ट का ऑप्शन। उसके बाद आपको ये ऑप्शन यहाँ पर सुजेस्ट हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर स्पीक टेक्स्ट में आपको जो भी मैटर लिखना है वो आपको टाइप करना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर 85% यहाँ पर लगाया था, यहाँ पर मैंने टाइप करना है 85% चार्ज। तो जैसे ही मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ 85% चार्ज, तो ये जो ऑप्शन है वो आपका डिवाइस जो है वो स्पीक करके बोलेगा आपको ये जो पैराग्राफ आपने एंटर किया है। तो यहाँ पर आपको टाइप कर देना है स्टॉप चार्जिंग। तो यहाँ पर आपको टाइप कर देना है स्टॉप चार्जिंग। इसके साथ आपको इजी रहेगा कि आपको अपने डिवाइस को हटाना है चार्जिंग के ऊपर से। जैसे ही यहाँ पर डन बटन पर टैप करोगे आपको यहाँ पर प्ले बटन देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पर प्ले करना है।
85% charged top charging.
तो इस तरह से आप इसे स्टॉप कर सकते हो जब आपका डिवाइस एक सर्टेन बैटरी लेवल के ऊपर पहुंच जाता है। यहाँ पर आपको कोई भी वैल्यू सेलेक्ट करनी है, बस आपको यहाँ पर डन के बटन पे टैप कर देना है। अब आप गुड टू गो हो। जैसे ही 85% या 90 या 100% तक मेरा डिवाइस पहुँचेगा, हर बार ये अलार्म जो है मेरे डिवाइस में प्ले होगा और मैं इसको ईजिली प्लग आउट कर सकता हूँ चार्जिंग से। कैसी लगी आपको ये ट्रिक कमेंट्स में मेरे को ज़रूर बताना। इसके साथ क्या होगा कि आपका जो डिवाइस है वो आपके बैटरी साइकिल काउंट्स को भी मेंटेन रखेगा और आपकी बैटरी हेल्थ को भी मेंटेन रखने वाला है, इसलिए इसको ज़रूर यूज़ करें। सो मिलते हैं गाइज अगले वीडियो में। So thanks for watching.